स्वागत है दोस्तों आपका हमारे YouTube channel Wilson Tech में। दोस्तों आज हम सीखेंगे Adobe Photoshop 7.0 में पासपोर्ट फोटो बनाना, वो भी बिल्कुल आसान तरीके से। तो दोस्तों देखते रहिए हमारे YouTube channel Wilson Tech को। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें, बेल दबाना बिल्कुल ना भूलें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। दोस्तों हमने फोटोशॉप ओपन किया है, इसमें एक फ़ोटो ओपन किया है। ये देखिए, इसको हम सबसे पहले सिलेक्शन टूल से सिलेक्ट कर लेंगे क्योंकि हमें इसमें बैकग्राउंड जो है वो कुछ अलग है तो हटाना है। इसको फ़ोटो को अच्छे से सिलेक्ट करना, कंट्रोल प्लस माइनस के साथ में जूम आउट जूम इन कर सकते हैं आप। इसको हम जूम करके सिलेक्शन कर रहे हैं, ये देखिए। और आपको स्पेस बटन दबा के इसको फ़ोटो को मूव करा सकते हैं। इस स्पेस दबा, बटन दबाते ही आपका हैंड टूल शो होने लगेगा, उससे आप माउस से इधर से उधर मूव करा सकते हैं। ये देखिए हमारा फ़ोटो सिलेक्शन हो चुका है। इसके बाद हम एक नया लेयर लेंगे, कंट्रोल प्लस एन प्रेस करेंगे तो एक नया लेयर ओपन होगा। ये देखिए नया लेयर आ चुका है। इसमें आपको इंचेस में साइज़ लेना है तो आपको सबसे पहले ए फोर लिखा है, इसको फोर किया। यहाँ पर हमें साइज़ देना one point three three inch, height देना है आपको 1.5 और रेजोल्यूशन आपको देना है 300। कंटेंट आपका वाइट होना चाहिए। ये देखिए, इसके बाद ओके करेंगे। ये हमारा नया लेयर तैयार हो चुका है। अब जो फोटो हमने सेलेक्ट किया है उसको मूव टूल से हम इस लेयर पे मूव करा देंगे। ये देखिए माउस की मदद से हम इसको मूव करा देंगे। ये फोटो हमारे यहाँ आ चुका है। कंट्रोल टी करना है इसके बाद में हमें, और फोटो को कंट्रोल माइनस से छोटा कर लेना है। इसके बाद अल्ट्रा प्लस शिफ्ट दबा के रखना है और माउस की मदद से इस फोटो को हम छोटा करेंगे। ये दोनों दबाने से आपका फ़ोटो का साइज जो एकदम बराबर आएगा। इस पे फिट कर देंगे हमारे लेयर पे, इसको थोड़ा सा जूम कर लेंगे कंट्रोल प्लस से। ये देखिए फ़ोटो को एरो की से भी आप बराबर सेट कर सकते हैं अगर माउस से आपका नहीं हो पा रहा है तो। ये देखिए हमने बराबर सेट करने के बाद में इसको जूम किया, ये देखिए बराबर सेट हो चुका है फ़ोटो। इसके बाद में हम इसको सिलेक्ट करेंगे, ये जूम करके यहाँ पे आपको करना है कंट्रोल एम, कर्व करेंगे। इसमें थोड़ा सा लाइट बढ़ाना है, थोड़ा सा डार्क है। ये देखिए इसमें लाइट बढ़ाया, ओके कर दिया। ये देखिए थोड़ा सा लाइट बढ़ गया है फ़ोटो का।
इसके बाद ये थोड़ा सा जो नेक पे है ये ब्लैक ब्लैक दिख रहा है, तो यहाँ से हम डोज टूल इस्तेमाल करेंगे। डोज टूल लिया है, हम ब्रश का साइज़ कम ज़्यादा कर सकते हैं, यहाँ से कम किया हमने। इसके बाद ये देखिए यहाँ पे हम थोड़ा सा चला देंगे। अगर कुछ गलत होता है तो कंट्रोल जेड से आप वापस उसी पोजीशन में जा सकते हैं। ये थोड़ा सा लाइट किया हमने, ये देखिए अब बार बार करेंगे तो थोड़ा सा अच्छा हो सकता है। ये कर दिया हमने, ये देखिए थोड़ा सा लाइट हो गया इनका जो नेक है वो। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें, बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। यहाँ से हम बर्न भी कर सकते हैं दोस्तों, ब्रश का साइज किया, हम बर्न टूल लेके हम इनके जो बाल हैं उन्हें थोड़ा सा काला कर देते हैं और जो इनकी मूछें हैं थोड़ा सा ब्रश का साइज कम करेंगे बर्न टूल की मदद से, मूछें इनकी थोड़ी सी काली कर देंगे। यहाँ पर आपको कंट्रोल एल करना है। कंट्रोल एल करने से आप फोटो का लाइट डार्कनेस देख सकते हैं, जो भी सही लगता है उससे करके ओके कर दें। यहाँ इसके बाद कंट्रोल यू करना है आपको ह्यू और सैचुरेशन करने के लिए। देखिए फ़ोटो में कुछ डिफरेंस आ रहा है। इसके बाद जब सही हो जाए उसके ओके कर दें। इसके बाद कलर बैलेंस भी कर सकते हैं आप, कंट्रोल बी के साथ आप कलर बैलेंस करके ओके कर दें, जो भी आपको ठीक लगे। फिर से हम डार्क थोड़ा सा लाइट कर रहे हैं इसको, फ़ोटो को कंट्रोल एम की मदद से। कुछ ज़्यादा हो गया, फिर से इसको कम कर देते हैं। इसके बाद दोस्तों हम फिल्टर में जाके मैजिक टूल यूज़ करेंगे। मैजिक प्रो से यूज़ करने से इसका जो पिक्सल है वो अच्छे से कंप्लीट हो जाएगा, ग्लो आ जाएगा फ़ोटो में थोड़ा सा। इसके बाद दोस्तों आपको इसे बॉर्डर देना है, फ़ोटो में स्ट्रोक करना है एडिट में जाके। यहाँ पे आप साइज़ कुछ भी दे सकते हैं, कलर सेलेक्ट कर लीजिए, ब्लैक ओके कर, कर दें तो ये देखिए बॉर्डर आ चुका है। इसके बाद अल्ट्रा और शिफ्ट के साथ में इसको पकड़ के थोड़ा सा छोटा कर देंगे। इसके बाद एंटर करेंगे, कंट्रोल डी कर देंगे। ये देखिए फ़ोटो में बॉर्डर लग चुका है। इसके बाद इसको हम डिफाइन पैटर्न में डालेंगे, एडिट में जाके डिफाइन पैटर्न किया दोस्तों। इसके बाद हमें एक नई लेयर लेना है फोर सिक्स का। ये फोर सिक्स का लेयर लिया कंट्रोल एन से। इसके बाद इस फोटो पे को इसमें फिल कराना है, तो एडिट में जाने के बाद एडिट में जाएंगे, ये फ़ोटो हमें इसमें फिल कराना है। ध्यान रहे सिलेक्शन पे जो फोर सिक्स का सीट है वही रहे। यहाँ से हम पैटर्न सेलेक्ट करेंगे। नीचे आप देखिए फ़ोटो दिखेगा आपको। इसके बाद नीचे यहाँ से जो फ़ोटो हमने पैटर्न में डाला है वो सिलेक्ट करेंगे। इसके बाद ओके कर देंगे। ये देखिए हमारे बारह फ़ोटो बिल्कुल आसानी से कंप्लीट हो चुके हैं। तो दोस्तों वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें।